Hello friends, welcome to EDUCATIONAL INSIGHT. दोस्तों, उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन परिषदीय विद्यालयों में रसोइयों का होगा प्रशिक्षण और ख़ास तौर पे जो भी हेड टीचर हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और इम्पोर्टेंट होने जा रहा है। अगर आप परिषदीय विद्यालय में बतौर शिक्षक शिक्षिका भाई बहन हैं और ख़ास तौर पे हेड टीचर के पद पे अपने कर्तव्यों एवं दायित्वों का कुशलतापूर्वक निर्वहन कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों रसोइयाँ जो भी हैं वो महिलाएँ हैं और साफ सफाई के अलावा बच्चों को दोपहर भोजन जो मध्याह्न भोजन योजना है उसको क्रियान्वित कराने की पूरी की पूरी जिम्मेवारी जो रसोइयाँ हैं दोस्तों उन्हीं के कंधों पे होती है। किस तरीके से कुशलतापूर्वक नियोजन करके मध्याह्न भोजन जो योजना है उसको अमली जामा पहनाया जाए और कौन-कौन सी वैज्ञानिक बातें शामिल किया जाए जिससे कि ये योजना बच्चों के लिए ख़ास तौर पे लाभदायक हो सके, बच्चे इससे लाभान्वित हो सके और हमारा समुदाय सशक्त हो सके। क्योंकि बच्चे जो ग्रामीण परिवेश के परिषदीय विद्यालयों में अध्ययन हेतु आते हैं दोस्तों वो कुपोषित होते हैं और ख़ास तौर पे मध्याह्न भोजन योजना के माध्यम से बच्चों का पोषण पे भी ध्यान रखना है और साथ ही साथ पोषण पे ध्यान तभी होगा जब जो खाना बनाने वाले कुक हों वो न केवल पेशेवर हों बल्कि साफ सफाई के प्रति और जो बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हैं उसको उनको संज्ञान होना चाहिए। तो इससे संबंधित जो प्रशिक्षण है उसको हेड टीचर के माध्यम से रसोइयों को कराने हैं। आते हैं पत्र के आलोक में जो महत्वपूर्ण बातें हैं उस पे दोस्तों चर्चा करते हैं। मध्याह्न भोजन प्राधिकरण उत्तर प्रदेश 203 ऑब्लिक नाइन नबी उल्लाह रोड लखनऊ। दोस्तों ये पत्रांक मध्याह्न भोजन प्राधिकरण से जारी हुआ है। आप देख सकते हैं C one three two nine oblique two zero two one dash two two दिनांक 18 अक्टूबर 2021 का ये पत्र है। सेवा में समस्त जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश, विषय मध्याह्न भोजन योजना में कार्यरत रसोइयों का प्रशिक्षण कराए जाने के संबंध में। महोदय, आप अवगत हैं कि मध्याह्न भोजन योजना अंतर्गत प्रदेश में लगभग 4 लाख रसोइयाँ कार्यरत हैं।
जिसमें लगभग 90 प्रतिशत महिलाएँ हैं। विद्यालय में पकाए जाने वाले मध्याह्न भोजन की गुणवत्ता एवं शुद्धता बनाए रखने की मंशा के दृष्टिगत रसोइयों के रूप में विद्यालयों में ऐसे अभिभावकों को प्राथमिकता दी गई है जिनके पाल्य विद्यालय में शिक्षारत हैं। मध्याह्न भोजन योजना की संवेदनशीलता के दृष्टिगत वित्तीय वर्ष 2016-17 में स्वास्थ्य, पोषण, सुरक्षा, स्वच्छता एवं पाक कला के संबंध में दृश्य श्रव्य में रूप में पोषण प्रशिक्षण फिल्म के माध्यम से समस्त रसोइयों को प्रशिक्षण प्रदान कर उनके ज्ञान या क्षमता में अभिवृद्धि की गई। उसके उपरांत आगामी वित्तीय वर्षों में भी फिल्म के माध्यम से रसोइयों को जनपद स्तर पर प्रशिक्षित किया गया। विगत वर्ष कोविड 19 वैश्विक महामारी के कारण विद्यालयों में भौतिक रूप से शैक्षणिक गतिविधियां स्थगित कर दी गई। तथा माह सितंबर 2021 के प्रारंभ से विद्यालयों में पठन पाठन का कार्य, मध्याह्न भोजन योजना का संचालन पुनः प्रारंभ किया जा चुका है। पुनः वर्तमान परिप्रेक्ष्य में रसोइयों के प्रशिक्षण हेतु नवीन पोषण प्रशिक्षण फिल्म तैयार कराई गई है, जो मध्याह्न भोजन प्राधिकरण की website W W W U P M D M dot org और मिशन प्रेरणा की website W W W U P Prerna U P dot I N पर यूट्यूब पर भी जनसामान्य हेतु उपलब्ध है। अतः उक्त प्रशिक्षण फिल्म के माध्यम से विद्यालय स्तर पर कार्यरत रसोइयों को प्रशिक्षित किया जाना है। उक्त प्रशिक्षण फिल्म दिखाने के उपरांत हेड टीचर या इंचार्ज अध्यापक द्वारा निम्न बिंदुओं पर पुनः रसोइयों से चर्चा की जानी होगी। अब जो चर्चा का बिंदु है वो महत्वपूर्ण है। पहला बिंदु है विद्यालयों में समस्त गतिविधियों यथा पठन पाठन, भोजन पकाना, छात्रों को वितरण एवं छात्रों द्वारा भोजन ग्रहण किए जाने आदि में कोविड प्रोटोकॉल का पूर्ण रूप से पालन किया जाए। दूसरा, रसोइयों द्वारा भोजन पकाने से पूर्व गैस स्टोव, बर्नर एवं रेगुलेटर आदि की जांच की जाए। विद्यालयों में भोजन को बच्चों को भोजन परोसने से पूर्व उनके हाथ अवश्य धुलवाए जाएं। डाइनिंग शेड अथवा विद्यालयों के बरामदे में बच्चों को पंक्तिबद्ध रूप से बैठाया जाए। बैठने के लिए विद्यालय में उपलब्ध टाटपट्टी का प्रयोग अवश्य किया जाए। भोजन पकाने में आयोडीन युक्त नमक, सील बंद एवं एगमार्क तेल मसाले का ही प्रयोग किया जाए। भोजन पकाने हेतु एलपीजी का प्रयोग किया जाए। मेनू के अनुसार रोटी अवश्य बनाई जाए तथा यह ध्यान रखा जाए कि रोटी ना तो कच्ची बनी हो और ना ही जली हो। किचन में चूहे, छिपकली एवं कीड़े मकोड़े इत्यादि ना हो। भोजन पकाने में साफ सफाई का विशेष ध्यान रखा जाए। भोजन ढककर ही पकाया जाए तथा भोजन पका भोजन ढककर रखा जाए।
बच्चों को भोजन परोसने के पूर्व रसोइया अध्यापक अभिभावक द्वारा अनिवार्य रूप से चखा जाए। बच्चों को भोजन पकाने के स्थल से दूर रखा जाए। बच्चों को ताज़ा पका हुआ गर्म भोजन समय अनुसार तैयार कर परोसा जाए। बच्चों को बिना किसी भेदभाव के सौहार्दपूर्ण वातावरण के साथ एक साथ बैठाकर ही भोजन कराया जाए। रसोइयों को प्रशिक्षित किए जाने के उपरांत उनके पुनर्भरण हेतु निम्न प्रश्नावली का पुनः प्रयोग किया जा सकता है। एक रसोइया को रसोई घर में जाने के पूर्व क्या सावधानी बरतनी चाहिए? रसोई घर की साफ़ सफ़ाई कैसे करनी चाहिए? खाना बनाने से पूर्व अनाज व सब्ज़ी को कैसे साफ़ करना चाहिए? अनाज व अन्य खाद्य सामग्री का रखरखाव कैसे करना चाहिए? खाद्य पदार्थ की जाँच कैसे करेंगे? भोजन पकाने के बाद उसे कैसे रखें? भोजन परोसते समय किन बातों पर ध्यान रखना चाहिए? रसोइया को अपनी स्वयं की साफ़ सफ़ाई के लिए किन बातों पर ध्यान रखना चाहिए? रसोई घर की सुरक्षा के लिए क्या इंतज़ाम करना चाहिए? उक्त के अतिरिक्त अवगत कराना है कि वर्ल्ड फ़ूड प्रोग्राम संस्था द्वारा मध्यान्ह भोजन योजना अंतर्गत कार्यरत रसोइयों के प्रशिक्षण हेतु यहाँ पे दोस्तों दिया गया है कि F O S A F O S A F M D M नामक एक ऐप विकसित किया गया है, जो एंड्रॉयड फ़ोन पर इसे डाउनलोड किया जा सकता है। सुविधा हेतु इस ऐप का लिंक मध्यान्ह भोजन प्राधिकरण की website W W W U P M D M dot org पर भी उपलब्ध है। इस ऐप में कुल नौ मॉड्यूल हैं। प्रत्येक तीन मॉड्यूल में जानकारी उपलब्ध कराने के उपरांत एक प्रश्नोत्तरी भी सम्मिलित की गई है। इसे पूर्णतः सही हल किए जाने के उपरांत ही अगले मॉड्यूल पर आप जा सकेंगे। समस्त मॉड्यूल प्रश्नोत्तरी पूर्ण किए जाने पर रसोइयों हेतु सर्टिफिकेट की भी व्यवस्था की गई है। पोषणा फ़िल्म दिखाए जाने के उपरांत उक्त ऐप का प्रयोग किए जाने से प्रशिक्षण को अधिक प्रभावशाली बनाया जा सकता है। उक्त के क्रम में अपेक्षित है कि माह दिसंबर 2021 के अंत तक जनपद में कार्यरत समस्त रसोइयों को हेड टीचर या इंचार्ज अध्यापक के माध्यम से विद्यालय स्तर पर प्रशिक्षित किया जाए। साथ ही प्रशिक्षित रसोइयों की सूचना संकलित कर प्राधिकरण को उपलब्ध कराई जाए। दोस्तों, भवदी श्रीमती अनामिका सिंह, निदेशक, राज्य परियोजना कार्यालय, पृष्ठांकन व दिनांक उक्तवत प्रतिलिपि निम्नलिखित को सूचनार्थ एवं आवश्यक कार्रवाई हेतु प्रेषित। समस्त जिला अधिकारी उत्तर प्रदेश, समस्त मुख्य विकास अधिकारी उत्तर प्रदेश, समस्त मंडलीय सहायक शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश, समस्त जिला विद्यालय निरीक्षक उत्तर प्रदेश, समस्त खंड शिक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा? आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, चैनल पर कमेंट करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करें। लेकिन दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, इसे प्रेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.